Hello students, next हम डिस्कस करेंगे Exercise 9.1 के लिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्या कह रहा है, find the slope of line निकालनी है आपको, ठीक है, विच पासेस थ्रू। अब वो किससे पास जा रहा है, अब आपको पता होगा जैसे हमारे पास एक स्लोप ऑफ लाइन होता था जो हमें फाइंड करना था, वो दो पॉइंट से पास करती थी, मान लेते हैं इन दोनों पॉइंट से, और उसका फॉर्मूला होता था m equals to y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है। अब ये दोनों पॉइंट है कौन कौन से सर? वो पहला पॉइंट तो है वो ओरिजिन पर है, मान लेते हैं ऐसा कि ये पहला पॉइंट यहाँ ओरिजिन पर, ये पॉइंट यहाँ नहीं है, यहाँ पर है, ये जीरो जीरो पर है। और दूसरा जो पॉइंट है ना वो एक्चुअल के अंदर है mid point of the line segment, वो दूसरा पॉइंट ऐसे है, मान लो ये दूसरा पॉइंट जो है ना वो किसी दूसरी लाइन का मिड पॉइंट है, और ये लाइन के कोऑर्डिनेट क्या है आपके पास जीरो कॉमा माइनस फोर और ये एट कॉमा जीरो। इन दोनों का जो मिड पॉइंट है ना वो और ओरिजिन, इनसे एक लाइन पास कर रही है, उसका आपको स्लोप निकालना है। समझ में आ गया क्या कह रहा है क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप, अ, मिड पॉइंट निकालो, है ना, mid point of line segment P zero comma minus four and B eight comma zero, ठीक है भाई। मिड पॉइंट कैसे निकलते हैं आपको पता है, x one plus x two, तो zero plus eight by two comma minus four plus zero by, तो ये फोर कॉमा नेगेटिव टू आपके पास निकल गया, ये मिड पॉइंट। अब आपको फॉर्मूला पता है, स्लोप बनानी है हमें, slope of line through points, एक तो जीरो जीरो क्योंकि ओरिजिन है, एंड दूसरा आपके पास इस पॉइंट को आप कोई भी नेम दे सकते हो जो आपको सही लगे, एंड फोर कॉमा माइनस टू। अगर ये आपका एक्स वन वाई वन हो गया तो ये आपका एक्स टू वाई टू हो जाएगा। अब स्लोप क्या होता है, m equals to y two minus y one upon x two minus x one. Y two की वैल्यू कितनी है देखो, negative two minus y one की वैल्यू जीरो, एक्स टू की वैल्यू कितनी है आपके पास फोर और ये जीरो, यानी negative two by four, cancel out करूंगा कितना हो जाएगा, माइनस का हाफ हो जाएगा ये। तो ये आ गया आपके पास slope of line m equals to minus half. This is your answer. Clear है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कंप्लीट।